हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जारों कि कैसे आप अपने Moto G8 Power Lite Android वाइल फोन में आप जो है Power On Sound सेटिंग को डिसेबल कैसे कर सकते हैं यानि Off कैसे कर सकते हैं और ये Power On Sound सेटिंग जो है डिसेबल होने के बाद ये सेटिंग कैसे काम करती हैं आज के इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला उन तो चलिए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले तो आपको अपने वॉयल फोन में सेटिंग पेज आपको और ओपन करना है ठीक है सेटिंग पेज में आपको जो है नीचे आना है यहाँपर आपको option मिलेगा यह sound का sound पे select करना है इसके बाद आपको sound के इस page में नीचे आना है यहाँ पर आपको option मिलेगा यह power on sound का ठीक है इसके सामने जो button दे रखा है ना इस button को आपको select करना है तो यह button आपका ब्लैक टलर में off हो जाएगा यानि कि आपकी इस तरीके से यह power on sound setting disable हो जाएगी ठीक है अब यह power on sound setting जो है disable होने के बाद यह setting कैसे काम करेगी यह मैं आपको समझा देता हूँ ठीक है तो जब भी आप अपने वाइल फोन को power off करेंगे ठीक है और power off करने के बाद आप अपने फोन को switch on करेंगे यानि की power on करेंगे न तो आपका वाइल फोन कोई भी sound create नहीं करेगा ठीक है किसी भी तरीकी sound की आवाज नहीं आएगी ठीक है power on करने के समय लेकिन यह setting जो है आफ करने से पहले एक sound create करती थी आपके फोन में ठीक है लेकिन आप आपने इस setting को off कर दिया है तो आप कोई sound create नहीं होगा ठीक है यह setting जो है इस तरीके से काम करती है disable करने के बाद power on sound setting आपके motor g8 power light android while phone में ठीक है अब मैं आपको जो है ना इस power on sound setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूं आपके mobile phone में ठीक है इसके लिए आपको करना है क्या है आपको जो है ना अपने mobile phone का setting page आपको open कर लेना है ठीक है setting page open कर लीजिए और setting page में आपको सबसे उपर यह search setting को option मिलेगा search setting यहां पर आपको search bar में type करना है power on sound ठीक है जो setting का name है आपको पूरा यहां पर type कर देना है तो आपको नीचे की side यह option show हो जाएगा power on sound का ठीक है जब यह option show हो जाएगा नीचे की side में इससे select करना है इससे होगा क्या आपका mobile phone आपको direct इस setting पेज में आपको लेकर आजागा और इस setting को highlight करेगा तो यह shortcut तरीका इस setting को ढूंडने का आपके mobile phone में